हेलो एवरीवन, कैसे सब लोग? मैं आपका दोस्त Girish Deshmukh और आज के Tbt टॉपिक नंबर थ्री के अंदर लेके आया हूँ Ladder safety. दोस्तों, ladder का फ्रीक्वेंट यूज़ जो है हमारे घर में, हमारे ऑफिस में, हमारे वर्क साइट पे बहुत जगहों पे होता है और इससे एसोसिएटेड हज़ार्ड जो है वो है फॉलिंग फ्रॉम हाइट। एक बंदा जो उस ladder का यूज़ कर रहा है वो एक हाइट से गिर सकता है, या फिर जो मटेरियल वो कैरी कर रहा है वो उस वो भी गिर सकता है वो हाइट से। तो इस टाइप्स के कुछ कॉमन हज़ार्ड जो है वो ladder एक्टिविटी से एसोसिएटेड होते हैं। तो इसी से रिलेटेड कुछ टेन safety ladder रूल्स आज हम इस Tbt टॉपिक में डिस्कस करेंगे। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, तो kindly like, share and subscribe my channel ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहे गाइस। तो चलिए शुरू करते हैं आज का topic ten ladder safety rules. तो गाइस, ladder बेसिकली कुछ safety safety फीचर्स इसके अंदर ऑलरेडी होते हैं, वो हम देखेंगे। दोस्तों, लैडर्स में फीट जहाँ पे फ्लोर पे टच होता है वहाँ पे उसको एक रबर चोक्स होते हैं, खास करके एंटी स्किड, ताकि जब वो ladder हम यूज़ में लाए तो वो स्किड ना करे या स्लिप ना करे फ्लोर से। उसी के साथ में इसमें safety प्रिकॉशंस के तौर पे स्प्रेडर लॉक भी होता है, जो कि सेंटर पार्ट में होता है ladder के, जो आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है। और उसी के साथ में हैंडल जो है वो प्रॉपरली होते हैं, जिसको ब्रेसेस प्रोवाइड किए जाते हैं, जिससे एडिशनल स्ट्रेंथ वो ladder को प्रोवाइड करता है। ये सारी safety फीचर्स लैडर्स के अंदर, एक कॉमन ladder के अंदर होते हैं गाइस। चलिए शुरू करते हैं रूल्स। तो दोस्तों, रूल नंबर वन जो है ladder के अंदर वो है choose the right ladder for your particular job. जो भी एक्टिविटी कर रहे हो, जैसे कि मैंने बोला कि ladder के अलग अलग टाइप्स है, अलग अलग पर्पज़, अलग अलग टास्क एक्टिविटी के लिए ladder का करेक्ट सिलेक्शन होना ज़रूरी है। जैसे कि एक्सटेंडेड लैडर्स है या, या फिर फोल्डेबल लैडर्स है। तो इस टाइप से जो हमारा हाइट है, जिस जिस हाइट पे हम वर्क करना चाह रहे हैं, वो सारे ही फैक्टर कंसिडर करके हमें एक सही ladder हमारे एक्टिविटी के रिलेटेड चूज़ करके उसका safety में रूल नंबर टू है कि जब भी हम ladder का यूज़ करने वाले हैं उसके पहले हमें उस ladder का प्रॉपर और थरो इंस्पेक्शन करना ज़रूरी है। और ख़ास करके इस इंस्पेक्शन में हम देखेंगे कि कहीं ladder डैमेज तो नहीं है, या फिर उस ladder का कुछ पार्ट्स मिसिंग तो नहीं है, उसके safety लॉक्स प्रॉपर है या नहीं है, या फिर उस पर कुछ ऑयल या ग्रीस ऐसा मटेरियल गिरा हुआ है। ये सारी चीज़ों का इंस्पेक्शन थरोली हमें करना होता है गाइस, और वो भी काम शुरू करने से पहले। तो गाइस, हर एक ladder का अपना अपना एक सेफ वर्किंग लोड कैपेसिटी होता है और इसका जो डिटेल इंफॉर्मेशन होता है वो ladder के ऊपर, रेलिंग के ऊपर साइड में एक वार्निंग स्टिकर के जैसा आपको मिलेगा, जिसके ऊपर ये इंफॉर्मेशन डिस्प्ले होती है। और हर एक इंडिविजुअल ladder की जैसे पर्पज़ अलग अलग है यूज़ करने के लिए, वैसा ही उसका सेफ वर्किंग लोड या कैपेसिटी भी अलग अलग होती है। तो काम शुरू करने से पहले वो हमेशा एक बार चेक कर लेगा इस। नेक्स्ट जो रूल है वो है, हमेशा हम जब ladder सेटअप करने जाते हैं तो हमेशा याद रखिए गाइस, हम ऐसे ही प्लेटफॉर्म या ऐसे ही सरफेस पे ladder को सेटअप करें जहाँ पे एक स्टेबल और फर्म या ऐसा सॉलिड टाइप का सरफेस फ्लोर हो, ना कि अनइवन हो और ना ही वेट फ्लोर हो, ना ही किसी टाइप का मटेरियल उस पर पड़ा हुआ होना चाहिए। तो उसकी स्टेबिलिटी जो है ladder की वो सही ढंग से उस फ्लोर पे या सरफेस पे टिकी रहे। तो दोस्तों ladder सरफेस पे ही प्रॉपरली प्लेस होना ज़रूरी नहीं है। तो जब हम ladder सेटअप करते हैं तो ऐसे एक सेफ़ प्लेस पे करनी चाहिए। उसका फ्लोर तो प्रॉपर और स्टेबल होना ही चाहिए। उसी के साथ साथ में ladder का जो टॉप पोर्शन जहाँ पे रेस्ट होने वाला है वो पोर्शन भी सेफ़ एंड साउंड होना चाहिए ताकि किसी तरह की दुर्घटना या एक्सीडेंट ना हो। तो इन सब चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है गाइस। दोस्तों हमेशा याद रखिए जब भी हम ladder पे काम करते होते हैं तो हमें थ्री पॉइंट कांटेक्ट तो होना ही है और किसी हाइट पे या किसी जगह पे अगर हमारी हम हम पहुंच नहीं पा रहे हैं तो हम कभी भी उस साइड में झुकना नहीं है दोस्तों, उस साइड में लीन नहीं होना है। अगर कोई चीज़ हमारे रीच से दूर है, अवे है, तो हमें उस तक पहुंचने के लिए ladder को शिफ्ट करना है, ना कि हमें खुद ही वो साइड में झुकना है गाइस, ताकि हमारा बैलेंस जो है वो ladder से आउट हो सकता है और वहाँ पे एक्सीडेंट होने का चांसेस है गाइस। तो हमेशा एक चीज़ याद रखिए दोस्तों कि अगर हम ladder पे काम कर रहे हैं, हाइट पे काम कर रहे हैं, तो जो चीज़ें हमारे रीच के बाहर है वो वहाँ तक पहुँचने का कोशिश झुक के या ऐसा खुद को स्ट्रेच करके वहाँ तक जाने का कोशिश ना करें, जिसकी वजह से एक्सीडेंट या दुर्घटना होने के चांसेस है दोस्तों। जैसे कि हमने देखा दोस्तों कि हमेशा अपने को थ्री पॉइंट ऑफ कांटेक्ट बनाए रखना है ladder के साथ जब भी हम काम कर रहे हैं। थ्री पॉइंट ऑफ कांटेक्ट मतलब गाइस हम हमारा जो पैर है वो स्टेप्स पे या रंग रंग पे प्रॉपरली होना है और हैंड रेल्स को दोनों हाथ प्रॉपरली फिट होने हैं। जब भी हम लोग उसको क्लाइंब करते हैं या हम चढ़ते हैं या सीढ़ी उतरते हैं तो हमारा ये थ्री पॉइंट ऑफ कांटेक्ट हमेशा ladder के साथ होना है दोस्तों। जब भी हम लोग चढ़ते हैं या उतरते हैं ladder से तो ये थ्री पॉइंट ऑफ कांटेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ताकि हमारा बैलेंस जो है वो प्रॉपरली ladder के ऊपर रहे। और अगला जो रूल है दोस्तों वो जब भी हम ladder पे काम करते हैं तो एक टेम्प्रेरी प्लेटफॉर्म होता है दोस्तों छोटे मोटे काम करने के लिए। तो ऐसी जगहों पे कम वज़न वाला या छोटे ही टूल्स या आइटम्स हम ladder के ऊपर लेके जा सकते हैं काम करने के लिए, जैसे इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स वर्क हो या कुछ सीलिंग वर्क्स हो या कुछ छोटा मोटा पेंटिंग जॉब्स वगैरह है, ऐसे एक्टिविटीज़ के लिए दोस्तों हम लोग ये ladder का यूज़ कर सकते हैं। और साथ में हमने देखा दोस्तों कि जो सेफ़ वर्किंग लोड है ladder का वो हमेशा चेक कर ले उसका यूज़ करने से पहले। और किसी भी टाइप का हेवी मटेरियल जो कि आपको खुद आपका बैलेंस आउट कर सकता है चढ़ने या उतरने के टाइम पे या काम करने के टाइम पे, तो जिससे दुर्घटना होने के पूरे चांसेस होते हैं गाइस। तो इसीलिए लाइट वेट आइटम्स ही ladder के ऊपर यूज़ करें। और दोस्तों जब हम ladder यूज़ करते हैं तो जब हम ladder प्लेस करते हैं गाइस तो वहाँ पे one S to four rule जो है वो एप्लीकेबल होता है। One S to four rule होता क्या है? One S to four rule means guys जहाँ पे भी हमारा ladder का बेस हम लोग प्लेस कर रहे हैं वो हमारे जो स्ट्रक्चर या बिल्डिंग जिसको भी लग के हम ये ladder यूज़ करने वाले हैं उससे एक फुट दूर होना चाहिए वो बिल्डिंग या स्ट्रक्चर से। और ये जो वन फीट का जो डिस्टेंस है स्ट्रक्चर या बिल्डिंग से वो every four feet of height हमें मेंटेन करना होता है गाइज़। जहाँ पे भी हमारी लैड ladder का जो टॉप है वो जो रेस्ट करने वाला है बिल्डिंग के साथ में, तो वो डिस्टेंस मेंटेन होना है गाइज़। तो दोस्तों इसका मतलब क्या हो गया कि जब भी हम लोग हाइट पे जा रहे हैं तो एवरी फोर फीट जितना हाइट हम चढ़ेंगे या ऊपर जाएंगे, मूव होंगे, उसी हिसाब से एक फुट जो है वो डिस्टेंस हमें बिल्डिंग या किसी भी स्ट्रक्चर से जहाँ पे भी हम ladder यूज़ कर रहे हैं उसको एडजस्ट करना है बेस को। और साथ ही साथ में उसका जो 75 डिग्री का जो एंगल वो बना रहे, जिससे स्टेबिलिटी जो है ladder की बनी रहे गाइस। तो रूल नंबर दस के अंदर जो है गाइस, जब भी हम लोग चढ़ ladder चढ़ते हैं या उतरते हैं तो उस वक्त सावधानी बरतना बहुत ज़रूरी है। कॉशियसली चढ़े या उतरे ladder से, क्योंकि उस वक्त ऊंचाई से गिरने का, ladder के स्टेप्स से स्लिप होने का मैक्सिमम चांसेस होता है। अगर आपके हाथ में कुछ टूल्स और टैकल्स है तो वो सावधानी से थ्री पॉइंट ऑफ कांटेक्ट हमेशा बनाए रखें, ताकि आप आपका बैलेंस जो है वो लॉस ना हो चढ़ने या उतरने के टाइम पे ladder से। साथ ही साथ में अपने फुटवेयर, safety शूज़ वगैरह जो है गाइस इंश्योर करें कि वो गीले ना हो। अगर गीले हैं तो उसको प्रॉपरली क्लीन और साफ़ करिए, ड्राई कीजिए, तभी आप उस पे से ladder पे चढ़िए या उतरिए, ताकि आप स्लिप ना हो और कोई इंजरी ना हो। तो दोस्तों इन छोटी-छोटी सारी चीज़ों से या safety प्रिकॉशंस से या मेजर्स से हम लोग एक ladder इंजरी या ladder से एक्सीडेंट होने से रोक सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखिए गाइस। और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए मेरे चैनल को। और thank you very much for watching my video.